विंटर सीज़न का बहुत ही प्यारा सा फ्लावरिंग प्लांट Chrysanthemum. हेलो दोस्तों, Aanchal Terrace Garden में आपका स्वागत है। आज है दिसंबर की तीन तारीख। आज की वीडियो में मैं आपको सेवंती प्लांट्स के फ्लावर्स दिखाऊँगी, साथ ही कुछ care टिप्स के बारे में भी बात करेंगे, किस तरह से मैंने इनको तैयार किया है। बिल्कुल फ्री के प्लांट हैं, आप भी इसी तरह से फ्लावरिंग पा सकते हैं अपने गुलदाउदी के प्लांट से। और यदि मेरा वीडियो आपको ज़रा भी पसंद आता है तो like, share और subscribe ज़रूर करें मेरे चैनल को। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो आप मेरे फ्लावर्स देख लीजिए। चार पांच कलर्स वैरायटी के प्लांट हैं मेरे पास, जिसमें से आप देख रहे हैं लाइट पिंक, वाइट, येलो, ये थोड़ा सा अलग वाइट है और ये पम वैरायटी है। यहाँ पर आप देख सकते हैं प्याजी कलर और भी बहुत सारे कलर्स में इसके फ्लावर वाले प्लांट आपको नर्सरी में देखने को मिल जाएंगे। Dwarf variety, tall variety, miniature variety, pom pom variety के बहुत सारे। तो आप अपनी पसंद के हिसाब से नर्सरी से अभी भी इस प्लांट को ला सकते हैं, लेकिन यदि आप नर्सरी से अभी इस प्लांट को ख़रीदेंगे तो उनमें इतने ज़्यादा क्वांटिटी में फ्लावरिंग आपको नहीं मिलेगी। तो सबसे बेस्ट तरीका ये होता है कि जैसे ही जुलाई अगस्त का महीना आता है उस समय आप इसकी कटिंग रेडी कर लें। पिंचिंग मेथड से प्लांट को आप घना बनाएं, फर्टिलाइज़र रेगुलर देते रहें, इंसेक्टिसाइड का अप्लाई भी आपको रेगुलर करते रहना है, नहीं तो इसमें एफिड भी लगते हैं, इंसेक्ट का अटैक भी होता है। और ये देखिए एक ही प्लांट है, ये देख रहे हैं, ये वाला जो वैरायटी आप देख रहे हैं ना, इसमें बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में फ्लावर्स आते हैं। कितना प्यारा लगता है। और इसके फ्लावर होते हैं वो लगभग एक महीने तक प्लांट पर बने रहते हैं। बहुत लंबे समय तक फ्लावर्स इसमें बने रहते हैं और हमारे गार्डन की शोभा को बढ़ाते हैं। ये पम्पम वैरायटी है, ये भी एक ही प्लांट लगा हुआ है इस पॉट में, सैकड़ों फूल आते हैं। कई प्लांट तो ऐसे तैयार होते हैं जिनमें हज़ारों की संख्या में फ्लावर्स आते हैं। तो वो हमारे care के ऊपर डिपेंड करता है फ्रेंड्स, किस तरह से हम तैयार करते हैं अपने प्लांट्स को। इनके लिए यदि मैं फर्टिलाइज़र की बात करूं तो सरसों की खली का जो लिक्विड फर्टिलाइज़र होता है वो बहुत ही बेस्ट रिजल्ट देता है। पॉटिंग सॉइल में आप एक हिस्सा रेत, एक हिस्सा मिट्टी और एक हिस्सा कंपोस्ट, वर्मी कंपोस्ट बेस्ट होता है। नहीं मिलने पर आप गोबर की खाद सड़ी हुई यूज़ कर सकते हैं।
और इस प्लांट को आप लगा दें तो आपका प्लांट बहुत ही बढ़िया ग्रोथ करेगा और बहुत खूबसूरत इसमें फ्लावरिंग होगी। देख सकते हैं कितना प्यारा लग रहा है। बहुत सारे वैरायटी, जैसे कि मैंने आपको बताया कि बहुत बड़े साइज़ का फ्लावर वाला भी आता है, मीडियम साइज़ का फ्लावर वाला भी प्लांट आता है गुलदाउदी में, और मिनिएचर पम पम वैरायटी वाला भी फ्लावर्स इसका आता है। और यहाँ पर प्याजी कलर आप देख सकते हैं, बहुत प्यारा सा, इसमें दो तीन कलर्स के प्लांट को मैंने लगा के रखा हुआ है, आप देख सकते हैं। यदि आपका पॉट बड़ा है तो आप उसमें दो तीन प्लांट एक साथ लगा सकते हैं। छोटे से पॉट में भी ये अच्छे से चल जाता है, लगभग आठ इंच का। उसके बाद आप बारह इंच चौदह इंच के पॉट में चार पांच प्लांट लगाकर, दो तीन प्लांट बनाकर आप इसको लगा सकते हैं। ये भी एक ही प्लांट है, ये देखिए, और कितना घना हो गया है और कितनी क्वांटिटी में इसमें फ्लावर बड बने हुए हैं। इस तरह से नीचे से सकर भी निकलते हैं। जब हमारा प्लांट में फ्लावर्स कंप्लीट हो जाते हैं तो इस तरह बहुत सारे नीचे से सकर निकलते रहते हैं, वही नेक्स्ट सीजन के लिए हमारा सेव रहता है। और जुलाई अगस्त के महीने में हमें इसकी कटिंग लगाकर इसे तैयार करना पड़ता है। फ्लावरिंग विंटर सीजन में होती है इसमें। और देखिए इस तरह से एफिड वगैरह भी लगते हैं, कीड़े लगते हैं। प्लांट है फ्रेंड्स तो कीड़े तो लगेंगे ही। तो प्रिकॉशन के रूप में आप नीम ऑयल का स्प्रे कर सकते हैं, सोप सोल्यूशन का स्प्रे कर सकते हैं, और रोगोर नाम की एक केमिकल दवाई आती है, उसका भी स्प्रे आप पंद्रह दिन के गैप में अपने प्लांट्स पर कर सकते हैं। तो जो वो ब्लैक एफिड लगता है ना, वो नहीं लगता, जिसको माहो भी बोलते हैं, और बहुत ज़्यादा वो लग जाता है, काले कीड़े होते हैं छोटे-छोटे बिल्कुल, वो प्लांट्स को ख़राब कर देते हैं। तो बिल्कुल आप रोगोर को स्प्रे, रोगोर का स्प्रे ज़रूर करें, केमिकल इंसेक्टिसाइड का, यदि बहुत ज़्यादा मात्रा में लगा हुआ है तो। नहीं तो नीम ऑयल से भी वो रेगुलर यदि आप स्प्रे करते हैं तो वो झड़ जाता है। तो इस तरह से हम अपने गार्डन में तैयार कर सकते हैं। फुल सनलाइट का प्लांट है ये। और मैंने जो नर्सरी से उसकी कटिंग मंगाई थी, रेड कलर है करके नर्सरी वाले ने दिया था, लेकिन वो दूसरा कलर निकला। अभी मैं आपको वीडियो में दिखाऊंगी उस प्लांट को, मैंने रिपोर्ट कर दिया है। दस रुपये में एक कटिंग मिला था, रेड है करके दिया था, लेकिन वो दूसरा कलर निकला। तो इस तरह से नर्सरी वाले भी कई बार हमें बुद्धू बना देते हैं। तो फ्लावर्स खिले रहते हैं उस समय आप लेंगे नर्सरी से तो आपके लिए बढ़िया रहेगा। देखिए ये, ये प्लांट मैं मंगवाई थी नर्सरी से, और रेड कलर के फ्लावर आएँगे ऐसा करके दिए, बोले थे। और देखिए जब इसमें बर्ड्स बने तो वाइट कलर का फ्लावर आया। और चलिए मैं इनके मदर प्लांट्स को भी दिखा देती हूँ। ये सारे इनके मदर्स प्लांट हैं, इन्हीं की कटिंग से मैंने रेडी किया हुआ है और इनको भी मैंने नहीं हटाया था, ये टब में ही रखे हुए थे इस तरह से देखिए। और कितना बढ़िया इसमें फ्लावरिंग हो रही है फ्रेंड्स। तो कंपोस्ट मैंने आपको बताया है, लिक्विड कंपोस्ट, लिक्विड फर्टिलाइज़र सरसों खली बेस्ट होता है। सौ ग्राम सरसों खली को आप दस लीटर पानी में डाइल्यूट कर ले चार पाँच दिनों तक और दे, बिना उसमें और पानी मिलाए आप अपने प्लांट्स के पॉट के साइज़ के हिसाब से उनको दे। हर पंद्रह दिन के गैप में, दस दिन पंद्रह दिन के गैप में ज़रूर दे। मिट्टी की गुड़ाई ज़रूर करें फर्टिलाइज़र देने से पहले, आपका प्लांट बहुत बढ़िया होगा। जब फ्लावरिंग शुरू हो जाती है उस समय हमको फर्टिलाइज़र देने की ज़रूरत नहीं होती। फ्लावरिंग बर्ड्स जब आ जाते हैं उस समय तक आप इनको अच्छे से फर्टिलाइज़र देते रहे, लिक्विड फर्टिलाइज़र। और भी मैंने बना के रखे हुए हैं जिनको सेपरेट नहीं किया है मैंने, कितना उसी उसी प्लांट को लगाओगे ऐसा करके इधर उधर मैंने डाल के रखा हुआ है, आप देख सकते हैं। और यहाँ पर गुड़हल में कितने अच्छे से बर्ड्स बना हुआ है, कटिंग से रेडी प्लांट है ये, कटिंग लगाई थी मैंने और इसमें एक फ्लावर बर्ड भी आ गया है। तो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ जिसको मैंने सेपरेट नहीं किया है। एक वैरायटी ये भी है, इसको मैंने सेपरेट नहीं किया है। और जब हम किसी प्लांट को सेपरेट नहीं कर पाते, छोटे से पॉली बैग में लगा है, तो देखिए इसके फ्लावर्स भी कम आते हैं। ये देखिए ये वाला लाइट पिंक कलर का है ये, और थोड़ा सा मुरझा गया है। और यहाँ पर देख रहे हैं वो पमपम है, पमपम वैरायटी के जो प्लांट है उसमें भी फ्लावर्स आए हैं। और ये मैं अपनी फ्रेंड के यहाँ से लेके आई हूँ, कटिंग्स लगाई हूँ और इसमें मैरून कलर के फ्लावर आएंगे ऐसा उन्होंने बोल, बोला है। तो देखते हैं जब इसकी, इसमें फ्लावर्स आएंगे तो वैसे तो बर्ड्स बन गए हैं। तो आज की वीडियो में यही सारी चीज़ें शेयर करनी थी। एक्चुअली मुझे आपको अपने गुलदाउदी के फ्लावर्स दिखाने थे। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। हैप्पी गार्डनिंग, विंटर गार्डन का एंजॉय करिए। Bye, thank you.